Hello guys and welcome back to the video. And जैसा कि आप लोग देख सकते हैं आज हम लोग आ चुके हैं ट्रेलमेकर्स के अंदर। और तो और यार यहाँ पर मैं ड्राइव कर रहा हूँ इस भारी भरकम गाड़ी को। और आप लोग सोच रहे हो कि चॉप कहाँ है। वेल ये देखो चॉप यहाँ पर पीछे में चिल मार रहा है। और भाई मैं बता रहा हूँ कब से छुप के बैठा है ना ये अंदर, भाई मैं निकल ही नहीं रहा है बाहर, अबे निकलना बाहर।
फ्रॉस्ट भाई मेरे को अंदर ही मजा आ रहा है, मेरे को बाहर नहीं आना है भाई।
ओके गाइस, तो आप लोगों ने सुन लिया, अब आपका भी मन भर गया होगा। तो एनीवेज अपन लोग चलते हैं फटाफट से। वेल यार आप लोग सोच रहे होंगे कि इस गाड़ी के अंदर अपन लोग क्यों आए हुए। आज का चैलेंज तो यार टाइटल में कुछ और ही लिखा हुआ था, तो don't worry हम लोग उस चैलेंज वाले टाइटल पर पहुंचेंगे। लेकिन यार तब तक मैं आपको ये कूल गाड़ी दिखाना चाहता हूँ। यार पता नहीं कैसे लेकिन मेरे को ये गाड़ी मिली है और तो और भाई बहुत जबरदस्त है, मतलब इससे गोलियां छूटती है और भाई इसके अंदर आप मतलब कि you know armour protection एकदम लेवल थ्री वाला है और जितने चाहो उतने बॉम्ब छोड़ सकते हो आप। तो ये भी एकदम ऑसम है। I mean bombs नहीं, मोर लाइक बॉम्ब्स फोड़ सकते हो। ये देखो सामने एक बॉम्ब था गाइस, अपन लोग ने उड़ा दिया है। और तो और गाइस इसका पीछे का दरवाजा खुलता बंद होता है, लेकिन मैं अभी खोलने वाला नहीं हूँ क्योंकि बड़ा मुश्किल से बंद हुआ है।
फ्रॉस्ट भाई लेकिन इससे आज के मिशन का क्या लेना देना है भाई?
अरे आज अपन लोग बिल्ड करेंगे यार। गाइस आज हम लोग बिल्ड करने वाले हैं एक्वेटिक एनिमल चैलेंज, यानी कि आप लोगों ने समुद्र के अंदर शार्क देखी होगी, व्हेल देखी होगी, और उसी प्रकार आज हम लोग अलग अलग टाइप के जानवर बनाने वाले हैं जो कि यार पानी के अंदर रहते हैं, मछलियां जिनको कह सकते हैं आप। और तो और जो भी सबसे बेस्ट दिखने वाली मछली और सबसे बढ़िया बनाएगा ना उसको मिलेगा यार आज का खिताब ऑफ the winner. ठीक है, तो गाइस सबसे पहला यहाँ पर अपन लोग चैलेंज स्टैब्लिश कर देते हैं। आप यार शार्क बना सकते हो, व्हेल बना सकते हो, यानी कि कोई भी चीज ऐसी जो एकदम डोप हो और तो और आपके सामने वाले अपोनेंट का दिमाग उड़ा दे।
फ्रॉस्ट भाई तब फिर चलो जल्दी से चलते हैं भाई।
अरे मैं भी वही कर रहा हूँ, मैं बस एक बार टेस्ट कर रहा था कि ये गाड़ी सरवाइव करती है कि नहीं ब्लास्ट। ऑलराइट सो गाइस यहाँ पर गाड़ी तो टेस्ट कंप्लीट हो ही गया है और साथ ही साथ हम दोनों ने अपना यहाँ पर भाई स्पेसशिप, I mean बोल रहा हूँ स्पेसशिप बोल रहा हूँ, I mean vehicle भी अपन लोग का बना लिया है जो कि एकदम एक्वेटिक लाइफ जैसा दिखता है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ अपना मॉडल। ये देखो है ना जबरदस्त भाई, एकदम ओपी लग रहा है, मतलब क्या ही बोलूं यार। ऊपर से आप लोगों को इसके अंदर जंप फीचर मिलता है, एकदम मछली जैसा है। ओ भाई ठुक गया।
फ्रॉस्ट भाई अच्छे से चलाओ, मेरे को भी एक पीस दो भाई।
अरे तू ले लेना, वो वाला ले ले जा।
फ्रॉस्ट भाई लेकिन वो निकल गया भाई, मेरे लिए रुक ही नहीं रहा है।
ओके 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 मैं दूसरा स्पॉन कर रहा हूँ। ओके तो ये वाला ले ले और हम लोग चलते हैं इसके अंदर। एंड इसके अंदर भाई मैंने प्रोपेलर सिस्टम इतना पावरफुल लगाया है कि आप लोग देख सकते हो इसकी जंप जो है वो भाई इतनी ऊंची ऊंची मिल रही है ना, यहाँ पे मजा आ जा रहा है गाइज। एकदम सच बोलूंगा आपको, इससे बेटर I don't think गाड़ी चॉप ने भी बनाई होगी।
फ्रॉस्ट भाई आपकी गाड़ी मानना पड़ेगा, बहुत बढ़िया। आपने क्या बनाई है भाई?
शार्क बनाया है मैंने, लेकिन I know लगता है ये थोड़ा डॉल्फिन टाइप है गाइस, बट ट्रस्ट मी इसको एक शार्क ही कहोगे आप। और तो और इसके अंदर बैकवर्ड जंप भी, अगर आप कभी गाड़ी को लेकर के अटक जाते हो तो यही चीज आपको मुश्किल से निकालेगी। और ट्रस्ट मी यार इसका भी बहुत ज्यादा इस्तेमाल करने वाले अपन लोग, क्योंकि आपको तो पता ही है गाड़ी कभी भी अटक जाती है भाई। और समुद्र में जब आप खास करके हो तो ऐसे बहुत सारे मौके देखने को मिलते हैं जब यार आप लेफ्ट राइट और सामने से ब्लॉक हो जाते हो पत्थरों की वजह से, और तो और पीछे जाने के अलावा गाइज आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है। तो इसीलिए मैंने ये बैक फीचर लगाया है।
और गाइज ये देखो, मैं I doubt कि यार चॉप इतना तेज स्पेसशिप लेकर के आने वाला है। देखो मैं इसको स्पेसशिप बोलूंगा भाई, ठीक है, क्योंकि मेरे को और कोई नाम अच्छा नहीं लग रहा है इसके लिए, या फिर सबमरीन भी बोल सकते हैं हम लोग। चलो इसको सबमरीन बोलते हैं, लेकिन गाइज याद रखना ये सबमरीन चैलेंज नहीं है, ये एक्वेटिक लाइफ चैलेंज है। मैं सबमरीन चैलेंज पे भी वीडियो लाने के लिए सोच रहा हूँ, लेकिन ये चैलेंज मेरे को ज्यादा कूल लगा गाइज, तो इसलिए अपन लोग अभी ये ट्राई कर रहे हैं। अगर आप लोग जल्दी से जल्दी इस वीडियो पे फिफ्टी थाउजेंड लाइक्स कर दोगे तो हम लोग जल्द से जल्द, you know आप जितनी तेजी से करोगे उतनी तेजी से हम लोग भी यार यहाँ पर अपना सबमरीन चैलेंज लेकर के आप लोगों के सामने आ जाएंगे। तो मेक श्योर करना गाइस कि आप लोग उस वीडियो को भी देखो, क्योंकि उसमें बहुत मजा आने वाला है। ओके, तो आज का क्राइटेरिया भी सेम है यार जजिंग का। हम लोग चार क्राइटेरिया पे जज करने वाले हैं। चौ पहला क्राइटेरिया होगा ऑब्वियसली लुक्स, दूसरा होगा स्पीड, तीसरा होगा कंट्रोलिंग और चौथा होगा ड्यूरेबिलिटी। तो टोटल नंबर जो दिए जाएंगे वो यहाँ पे चालीस पॉइंट में दिए जाएंगे। अगर आपके नंबर यार थर्टी के ऊपर आते हैं तो आप एक्सीलेंट कैटेगरी के अंदर आओगे, और अगर आप थर्टी फाइव के ऊपर ले आते हो तब तो भाई आप एकदम फैंटाब्यूलस कैटेगरी में आओगे।
फ्रॉस्ट भाई ये फैंटाब्यूलस कैटेगरी में क्यों आना चाहूंगा भाई, मैं एक्सीलेंट में ही खुश रहूंगा। कुछ एक्स्ट्रा मिलेगा क्या?
अबे मिलेगा तो नहीं, लेकिन तू you know सामने वाले को नूब बोल सकता है, ठीक है। चल ये ये मैं प्राइस रख रहा हूँ गाइस। तो I better wish कि चॉप ने यार एक अच्छा गाड़ी प्रिपेयर किया हो, क्योंकि हमारी इस मछली से तो वेल वो बचने वाला नहीं है। मछली क्या, इसको तो शार्क बोलूंगा भाई, हम लोगों की शार्क से बचने वाला नहीं है तू।
फ्रॉस्ट भाई मेरा गाड़ी भले इतना तेज ना हो भाई, लेकिन साइज में आपसे पचास गुना ज्यादा बड़ा है।
और बाप रे बाप, ये क्या बना दिया भाई तूने? तू सच्ची में इतना बड़ा गाड़ी लेके क्या कर रहा है? और तो और गाइस इसकी गाड़ी को छोड़ो, अपन लोग यहाँ पर जंप मार के आइलैंड वगैरह के भी ऊपर आ सकते हैं। मतलब मैं यहाँ पर मोर ऑफ अ कोशिश कर रहा था कि यार अपनी गाड़ी को लेके मैं सीधा उस तरफ टापू के चले जाऊं, यानी कि पूरा का पूरा आइलैंड ही पार कर जाए हम लोग एक जंप में। लेकिन क्लियरली मेरे को नहीं लगता है हमारी बेचारी मछली वो कर पाएगी। और ये यार इतनी मासूम के जैसा यहाँ पे फंस चुकी है गाइस। तो चलो इसको अपने प्यारे समुद्र में दोबारा लेके चलते हैं और you know अपना अपना रेटिंग कंप्लीट करते हैं।
फ्रॉस्ट भाई मैं तो बोलता हूँ यार यहीं पर रेटिंग कंप्लीट कर लेते हैं भाई।
आ छोड़ यार, यहीं पे कर लेते हैं, हटा फालतू को क्या समुद्र में लेके जाए। ओके तो गाइज हमारी यहाँ पर मछली इंतजार कर रही है और चॉप भैया जी जल्दी जल्दी अपना रेटिंग बताइए और कस्टमर्स को, I mean viewers को दिखाइए कि हम लोगों ने कितनी अच्छी गाड़ी यहाँ पे बनाई है।
ऑलराइट फ्रॉस्ट भाई आपको मैं भाई देखो सच बोलूंगा झूठ नहीं बोलूंगा, लुक्स आपके अच्छे हैं भाई, लेकिन और अच्छे हो सकते थे, इसलिए मैं आपको दस में से आठ नंबर देना चाहूंगा भाई लुक्स में।
ओ ऐसा है क्या? वेल कोई बात नहीं, चलो मैं भी इस चीज को याद रखूंगा गाइज, और अगली बार जब मैं रेटिंग दूंगा तो मैं भी यह चीज को you know इसी इसी चीज को ध्यान में रख के अपन लोग नंबर देंगे।
फ्रॉस्ट भाई ऐसे धमकी मत दो यार, आपका speed ten out of ten है भाई, controlling ten out of nine और ड्यूरेबिलिटी टेन आउट ऑफ nine है भाई।
ओ यानी कि टोटल में गाइज हम लोगों को यहां पर नंबर मिले हैं छत्तीस आउट ऑफ चालीस, जो कि काफी ज्यादा अच्छे नंबर है। और वेल अभी तक तो मेरे को जैसा लग रहा है हम लोग चॉप को नूब बोल सकते हैं, क्योंकि मेरे को चालीस में से पैंतीस नंबर के ऊपर आए हैं, यानी कि सिर्फ पांच नंबर बचे थे जो हमारे को इस नूबड़े ने नहीं दिए। I mean चार नंबर बचे थे जो इसने नहीं दिए। कोई बात नहीं नूब, अब तू अपनी गाड़ी जल्दी से ला और ऑडियंस को दिखा कि एक प्रो बंदा कैसे अपनी गाड़ी बनाता है, ठीक है। और तू साइज वाइज की बातें कर रहा था वो भी ऑडियंस को प्रूव कर दे। चलो गाइस जल्दी से चल के इसकी कार देखते हैं।
फ्रॉस्ट भाई रेडी हो जाओ भाई, क्योंकि इसके बाद रेडी होने का टाइम ही नहीं मिलेगा।
हाँ हाँ तू करना स्पॉन। ओ ब्रो ओ my God, इसने वेल बना ली तूने भाई, किलर वेल बनाई है ना।
फ्रॉस्ट भाई किलर वेल का तो नहीं पता, लेकिन सबसे बड़ी वेल जो बना सकता था वो बनाया है भाई मैंने।
अबे ये क्या है, इसका मुंह भी खुलता है, इसके मुंह के अंदर गन वगैरह भी लगा है। भाई तूने तो बहुत एडवांस चीज बना दी यार, लेकिन ये बहुत ज्यादा स्लो नहीं है guys. I mean considering everything, हमारी गाड़ी के सामने तो यार ये कछुआ गाड़ी है।
फ्रॉस्ट भाई कछुआ कभी गाड़ी पर नहीं जाता और मेरी गाड़ी इतनी स्लो भी नहीं है। आपको पता नहीं है क्या वेल सब रियल लाइफ में ही बहुत स्लो होती है भाई। और ये देखो जंप आप जितना वेल के साथ मार सकते हो उतना ही जंप आप मेरे जैसे हाथ मार सकते हो।
ओ यानी कि मैं तू तू कहना क्या चाहता है बे कि शार्क उतना ऊंचा जंप नहीं मारती है पानी के ऊपर?
फ्रॉस्ट भाई शार्क छोड़ो, डॉल्फिन भी उतना ऊंचा जंप नहीं मारती है भाई। आप तो पता नहीं अपना मछली को आसमान में लेके चले जाते हो।
<laughs> You know वो वो इसलिए होता है क्योंकि मैंने तेरे से ज्यादा दिमाग लगाया है। लेकिन I can clearly understand guys, Chop ने इतने सारे पार्ट्स यूज किए ना यहाँ पर कि उसके पास I am pretty sure कि पार्ट्स ही नहीं बचे होंगे यार, ताकि वो बूस्टर वगैरह फिट कर पाए और ज्यादा। लेकिन भाई मानना पड़ेगा तूने बहुत अच्छा मछली वाला यहाँ पर फीलिंग क्रिएट करने का कोशिश किया है। जो ऊपर नीचे हो रहा है ना ये मछली, भाई मजा आ गया एकदम। रियल मछली गाइस ऐसे ही बिहेव करती है और लेफ्ट राइट भी थोड़ा करती है। लेकिन भाई ट्रेल मेकर के अंदर इतनी अच्छी चीज बनाना तो मेरे भाई मेरे टैलेंट के भी बाहर का चीज है। कितना समय लगा भाई तेरे को ये बनाने में?
फ्रॉस्ट भाई आपने उसको फोड़ क्यों दिया भाई?
अबे इसको सबमरीन मोड कहते हैं भाई, तेरी तेरी वहां पर लिखा हुआ है ऊपर में गाइस।
फ्रॉस्ट भाई उसको सबमरीन मोड नहीं, उसको सेल्फ डिस्ट्रक्ट मोड कहते हैं भाई।
ओ ऐसा है क्या भाई, सारा सामान छोड़ दिया यार। चलो कोई बात नहीं, हम लोग सेल्फ डिस्ट्रक्ट मोड को इनिशिएट नहीं करेंगे यहाँ पर। और हाँ मैं तेरे से पूछ रहा था कितना समय लगा तेरे को?
फ्रॉस्ट भाई वैसे सच बोलूं तो मैंने थोड़ा चीटिंग किया है भाई। मैं, मैं, मैं इसको भाई बहुत पहले से ही बना रहा था, आपको याद है मैंने ही आपको आइडिया दिया था ये बनाने के लिए।
ओ भाई यानी कि गाइस जब ये चैलेंज शुरू करने गया तो तेरा आधा से ज्यादा बना हुआ था।
फ्रॉस्ट भाई सच बोलूं तो मेरा पूरा ही बना हुआ था, बस थोड़ी टेस्टिंग करने बाकी थे भाई।
चीटिंग करता है तू।
ओ ये तो चीटिंग है भाई। देखो अब अब गाइस समझ में आ गया, वही तो मैं बोलूं थर्टी मिनट्स के अंदर ये बनाना इम्पॉसिबल है। मतलब कोई आदमी सोच भी कैसे सकता है भाई इतनी बड़ी चीज बना लेना यार तीस मिनट के अंदर में। और तो और ये जहाज कैसे डूबा हुआ है भाई, पहली बार देख रहा हूं मैं। एक्चुअली हम लोगों ने पहले कभी गाइस ट्रेल मेकर्स के अंदर ओशियन चैलेंज किया नहीं है, तो इसलिए शायद हम लोगों को पता नहीं होगा। लेकिन I am pretty sure कि मैंने यार आज के पहले कभी भी ट्रेल मेकर्स के अंदर ओशियन के अंदर यार ये समुद्र में जहाज नहीं देखी है। और तो और let alone भाई ऐसी टूटी हुई जहाज, I mean कोई पक्का पायरेट जा रहा होगा इधर से जिसकी शिप सिंक कर गई होगी और उसका जहाज वेल क्या बोलूं यार अफसोस के मारे यहाँ पे पड़ा हुआ है। और आजा ओए लड़ाई करते, जब तूने वेल बनाया ही तो एक बार मुंह से मुंह टकरा ले।
फ्रॉस्ट भाई मुंह से मुंह टकराएंगे तो मुंह दिखाने लायक नहीं बचेगा भाई।
कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का ये,
अबे मैं मुंह खोल के आ रहा हूं तेरे तरफ भाई, अगर मौका मिला गाइस तो मैं इसको अपनी गन से मारूंगा।
अश्लील है ये लौंडा।
लेकिन ओ नो ओ नो नो मेरी मेरी वेल पलटने वाली है भाई। I wonder guys कि हम दोनों में से किसकी गाड़ी ज्यादा बेटर है। अगर हम लोग वॉर करवाए दोनों के ऊपर तो कौन जीतेगा, आपको क्या लगता है गाइस? मेरे को लगता है अगर दोनों को आप वन इन वन टकराओ तो मेरी शिप तो डैमेज होगी ही, चॉप की भी होगी, लेकिन चांसेस are कि चॉप की शिप डैमेज होने के बाद फिर भी फंक्शनल रहेगी, लेकिन मेरी शिप यार डैमेज होने के बाद आ, कहना मुश्किल है, I guess यार फंक्शनल नहीं रहेगी। और भाई कितना जोर से टक्कर मार दिया तूने भाई, मेरा गर्दन अलग कर दिया और तेरा कोई डैमेज ही नहीं हुआ।
फ्रॉस्ट भाई बस मेरा मुंह टूटा है भाई, देख रहे हो, आपसे बेटर चला लेता हूं मैं इसको।
और My God guys, इस बंदे ने तो पूरा गर्दन उड़ा दिया वेल का। भाई मैं, अगर मैं समुद्र में होता और तू वेल होता, और अगर मैं वेल होता तो डेफिनेटली मैं तेरे को राजा मान लेता भाई, मैं तेरे से लड़ाई नहीं करने जाता। तू ट्रेंड असैसिन है ब्रो। ये देखो गाइस, मैं इसकी पुच्छी काटने की कोशिश कर रहा था, लेकिन सैडली हम लोग वो भी नहीं कर पाए क्योंकि चॉप यार इस समुद्र का बादशाह है, इतना तो मानना पड़ेगा गाइस। आप लोग भी मान लो, देखो कोई भी मछली होती है you know shark सबको खा जाती है, लेकिन जब वेल आती है तो शार्क भी बैन, शार्क भी मैन दूर चली जाती है। उसको लगता है भैंस की आग इतना बड़ा मुंह है, खोल के मेरे को जिंदा ना निकल जाए, तो इसीलिए शार्क वेल से दूर रहती है गाइस। और हम लोग भी शार्क बन के आए हैं तो डेफिनेटली चॉप से दूर रहना पड़ेगा। I will give it to him. अगर बात होती ना यहाँ पर बीस्टली मोड की तो चॉप जीत जाता, लेकिन बात है यहाँ पर रेटिंग्स की गाइस, तो I think otherwise हम लोगों को रेटिंग्स कुछ और ही देने पड़ेंगे, लेकिन वो मैं आपको बताऊंगा आइलैंड पर पहुंच करके। ऑल राइट गाइस, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हम लोगों ने वेल को यहाँ पर बहुत ही खूबसूरती के साथ पार्क कर दिया है। और सच बोलूं तो यार इससे बेटर पार्क हो भी नहीं सकती थी ये। देख रहे हो कैसे अपने वो जो फिन्स होते हैं उनके बदौलत ये भाई खड़ी, ऐसा लग रहा है अभी टेक ऑफ कर जाएगी, है ना
फ्रॉस्ट भाई देख रहे हो कितनी बड़ी है भाई, मैंने आपसे बड़ी चीज बना दी, मानना पड़ेगा आपको, है ना।
अरे भाई तूने सच बोल रहा हूँ, बहुत अच्छा क्रिएशन किया है, भले तूने समय ज्यादा लिया हो, लेकिन मेरे को लगता है गाइस ये ट्रेल मेकर्स में सबसे ओपी और सबसे एग्जैक्ट चीज है जो चॉप ने आज तक बनाया है। I mean considering everything यार, एक्वेटिक लाइफ तक से इस बंदे ने इंस्पिरेशन ले लिया है। तो चलो टाइम वेस्ट नहीं करते यार, I know आप लोग भी किस चीज का इंतजार कर रहे हो, रेटिंग्स का, ठीक है। तो रेटिंग्स यहां पर दे देते हैं फटाफट से। रेटिंग मैं देना चाहूंगा दस में से लुक्स के लिए ऑब्वियसली कोई भी हम लोग कमी नहीं दिखाएंगे, नौ बिल्कुल, क्योंकि एकदम वेल जैसी दिख रही है। दस में इसलिए नहीं दे रहा हूं क्योंकि थोड़ी और बड़ी हो सकती थी, लेकिन दस मिलना you know थोड़ा मुश्किल है यार, आपको एकदम परफेक्ट चीजें करनी पड़ेंगी। और तो और गाइज अगर आप बात करें स्पीड की तो वहां पे मैं थोड़े कम नंबर दूंगा क्योंकि इस बंदे ने थोड़ी सी कंजूसी की है, लेकिन अंडरस्टैंडेबल है, तो इसलिए मैं ज्यादा नंबर नहीं काट रहा। तो दस में से सात नंबर देंगे गाइज हम लोग लुक्स के लिए यहाँ पर, सॉरी स्पीड के लिए। और तो और कंट्रोलिंग के लिए मैं इसको दूंगा दस में से आठ, और ड्यूरेबिलिटी के लिए भी दस में से आठ। तो ऑल इन ऑल अगर देखा जाए तो I think मैंने चॉप के कितने नंबर माइनस कर लिए, चार उधर हो गए, फिर अपन लोग के तीन इधर हो गए, एक इधर हो गए, ओके आठ नंबर माइनस किए हैं। तो चॉप को मिले हैं फोर्टी में से थर्टी टू नंबर गाइज। लेकिन ब्रो तू बुरा मत मानियो, दिल के मामले में भाई तू जीत चुका है। भले रेटिंग्स थोड़ी मैंने कम दी है, एक दो चीजें मिसिंग है क्योंकि यार शार्क एक परफेक्ट एनिमल नहीं है गाइज। और ये क्या हो रहा है अबे भाई
फ्रॉस्ट भाई पता नहीं ये क्या हुआ भाई, मुंह में बंद करने की वजह से ये ग्लिच मारता है हमेशा।
<laughs> तेरी शार्क ने तेरे को ही निकल लिया ब्रो। ओके गाइस, तो देख रहे हो काफी ज्यादा फनी चीजें होती रहती है ट्रेल मेकर्स में। तो आप लोग भी ऐसी और फनी चीजें चाहते हो कि मैं फ्यूचर में डालूं तो अपना सपोर्ट दिखाओ यार, नहीं तो फिर मेरे को ट्रेल मेकर्स को भी डिसकंटिन्यू करना पड़ेगा, जैसे मेरे को माइनक्राफ्ट को करना पड़ा। वैसे सही बोलूं तो मेरे को माइनक्राफ्ट दोबारा खेलने का मन कर रहा है गाइस, लेकिन आप लोग यार सपोर्ट नहीं दिखाते हो उसके ऊपर, इसीलिए मैं बहुत मायूस हो जाता हूँ और मैं और चॉप वो वीडियो नहीं रिकॉर्ड करने जाते हैं। तो अगर आप लोग इस वीडियो को बहुत अपना सपोर्ट दिखा के दो लाख लाइक कर देते हो then I will think, ठीक है, हम लोग एक नई माइनक्राफ्ट की सीरीज ही स्टार्ट कर देंगे, एक वीडियो नहीं पूरी की पूरी फ्रेश सीरीज ले आऊंगा गाइज, और उसके बाद फिर कभी खत्म नहीं होगी। So make sure you drop a like on this video and या इस वीडियो के लिए इतना ही गाइज, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching and stay frosty.